अपने शहर की लेटिस खमरों के लिए न्यूस को सब्स्ट्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं बहुत ही महत्पून चुना होने जा रहा है यह चुनाओ थोड़ा बिचित्र किसिंगा हो गया है और वो बिचित्र किया है यह बताने के लिए आपके पास आए ताकि आपको ये समझ में आ जाए कि आपको चुनाओं में नेने लेने में असानी हूँ क्योंकि आज हम लोगों ने जो गड़ बंदन बनाया है इस गड़ बंदन को देखकर हमारे विपक्षी NDA भाजपा की गड़ बंदन आज तार तार हुई पड़ी है आज ये लोग सरकार में रहते हुए भी एक साथ अलग-अलग राश्ते चुनाओं लड़ रहे हैं कई लोग यहाँ पर मौझूदा भाजपा राजपा राच्चु की सरकार चल रही है लेकिन चुनाओं ये लोग अलग-लग लड़ रहे हैं बिहार में जदियों के साथ ये सरकार चला रहे हैं, जदियों के लोग भी चुनाओ लड़ रहे हैं, लोचपा का लोग मंतरी में हैं, वो लोग भी चुनाओ लड़ रहे हैं, ये अधीम हालत हो गया, मुझे लगता है जेस में सबसे विचितर चुनाओ जारकंड में हो रहा ह सरकार बनाते हैं, ये लोग साथ साथ और चुनाओ लड़ते हैं अलग-अलग इसका माजरा समझनी क्या भैसकता है बहुत सारी बात हम लोगों ने आपके समझ कहा है मैं आपको थोड़ा सा ताजा क्षबर आपको बताना चाता हूँ आज का ताजा क्षबर आज का ताजा ख़बर ये है कि दिल्ली में एक बैठक चल रहा है और बहुत भात्पुन बैठक चल रहा है और उस बैठक में एक नेने लिया जा रहा है और वो नेने ये लिया जा रहा है कि धी जारकन कुनाव के बाद बीस तारीक के बाद पूरे देश के अंदर गरीबों के उपर महंगाई की बड़ी जोर से पिटाई होने वाली है हमार पड़नी वो इसलिए क्योंकि जी समान में पाच प्रतिसद का टैक्स लग रहा है अभी और जिसमें 12 परतिसद का अभी जी स्की लग रहा है उसको ये 16 से 17 परसंट करने के तैयारी कर रहा है और ये कौन समान है ये समान गरी मजदूर किसान मजदवरगी लोग उसका उप्योग करते हैं उन्हीं लोग का समान महंगा होगा यहां पर महिलाएं साड़ी खड़ी द खड़ी देंगे लूंगी खड़ी देंगे गमचा खड़ी देंगे तोपी खड़ी देंगे या कुछ भी खड़ी देंगे सब महंगा होने जा रहा है बच्चों का स्कूल बैक महंगा होगा किताब महंगा होगा पैंसिल महंगा होगा चपल महंगा होगा नमक महंगा होगा तेल महंगा हो जाएगा सब जी सब कुछ महंगा होने जा रहा है और अभी तो अभी तो आप प्याज कैसे किलो खरीद रहे हैं आप तो मालू मेरा कैसे किलो भिक रहा है प्याज आप देड़ सो रुपिया किलो प्याज है न वो बीस तारीक के बाद पांच रुपिया किलो होने जा रहा है बता देते हैं अब आप लोग तैंक कर लिए कि क्या करना है हम आप लोगों से पूछना चाहते हैं क्या यह ऐसा महंगाई बढ़ाने वालों को भोड़ दीजेगा यह देज का खजाना लूट चुके हैं यह देज का खजाना यह खाली कर चुके हैं और आज उस खजाना को भरने के लिए गरीबों के जेप में डाका डालने के फिर से तैयारी हो रही है अब इन कुछ दिन पहले बजट आया था दो धाई माने पहले इन लोगों ने बड़े बड़े कॉर्परेट घराने को लाब पहुचाया है उसमें टैक्स में कटोती करके लगबग देड़ लाग करड़ रूपिया का लाब उन कॉर्परेट घराने को पहुचाया है और घर में कोई नालाएग बेटा हो नालाएग बेटा करता क्या है वो कोई काम हुआम ने करता है बाबाब दादा का जमीन बेच करके वो अपना घर दुआर चलाता है और यहीं बात पाका लोग हमारे नेरु जी का गांधी जी का संपत्ति को बेज बेज करके के देश चलाने का काम कर रहा ह्ए आज बहुत विश्यतरी बात है कभी आप सूनेंगे स्केशन भी रहा है रेल भी रहा है कभी पता चलेगा भी स्न भी रहा है इसलिए साथ-साथ ये चुनाव बहुत चुनाव है आप इन बहरूपियों को समझिए ये लोग राजमितिक दल के रूप में नहीं बलकि राजमितिक गिरों के रूप में आ रहे हैं हमारे साथ चुनाव लड़ने के लिए आज यहां पर उपस्ति जितने भी यहां पर लोग है चाहे कोई भी समाज के हो हिंदू हो मुस्लिम हो इसाय हो आदिवासी भाई हो अगड़ी जाती हो पिछड़ी जाती हो आप लोग एक बात कान खोल करके सुन लिजिए अगर आप लोगों ने महागड़ बंदन क्यालावा किसी दूसरे को भोड़ दिया वो सारा भोड़ भारती जंता पाटी को चला जाएगा बता गता क्योंकि अभी इन लोगों ने आपने देखा किस तरीके से करनाटक में 50-50 करोर रुपया दे करके बिधायकों से इस्तिफा कराया है आज इसलिए पैसे के बल पर फिर से यह च जाना चाहिए आज हमारे देश के परदान मंत्री आके यहां कहते हैं कि बहुत पैसा हम जारती सरकार को देते हैं लेकिन यहां के लोग खा जाते हैं लेकिन यह नहीं बताते कि यहां का खाने वाला कौन है यहां का मुखमंत्री कौन है यहां रगवर्दात जो आपका लट डबल इंजन की सरकार अभी दिली में पूरा देश को एक लूटने में लगे है, दूसरा ही हं vet 언제 सब्सक्रान हो चुका है, आजञा आज कše चुना हो रहा है, एक इंजन पहले ही सीज़ कर चुका है बस एक ही इंजन बाकी है अब उस इंजन को इस तिसरे चौथे चुनाओं में इसका फूर्जा एतना धिला कर देना है कि दुबा को तबाडी वाला भी उसको उठाने से धबरा जाए इसलिए साथी आज इतना रुप्या इस राज में तो पारा सिच्चक क्यों आत्मात्या कर गया आज इस राज में इतना रुप्या आया तो आंगन बारी सेवी का साइटा को लाठी दंटे गोली क्यों खाने पड़े आज इतना रुप्या आया तो यहां किसान क्यों आत्मात्या क्या आज यहां इतना रुप्या आया तो तंत्र के फरव में देना पड़ेगा अपना पूर्ण बहुमत की सरकार बने खरीद फरोत की सरकार ना बने इसलिए आप महागडबंदन को जिताने का काम करें इसलिए मैं इनी संचीत बातों से अपनी बातों को समात करना चाहूंगा दो नमबर हम लोगे मशिन पर आदर ने राहूल जी का आदर ने सुलिया गांदी जी का आदर ने गुरू जी का आदर ने लालु परसादी आदर जी का असिरवाद पराप हमारा दो नमबर एबियम बटन पर हमारा कुद्बदिन सेख जी का छाप है इसको हर हाल में जिताने क काम करेंगे इनी बातों के साथ हम अपनी बातों को समाप करते हैं बहुत बहुत धन्यवाद